इस पर्टिक्लर वीडियो में मैं आपके सामने लेके आया हूँ 6-day challenge 6-day pledge ताकि बेटा आप लोग के 48 marks तक सिर्फ chemistry में बात कर रहा हूँ और मेरे को comment section में लिखे जाओगे कि हाँ जी सर challenge accepted और इसी हफते chemistry में मैं कम से कम 48 marks बढ़ाने वाला हूँ कैसे बढ़ाएंगे वो अभी हम लोग discuss करने वाले हैं लेकिन सबसे पहले बेटा आप लोग को challenge accept करना पड़ेगा कि हाँ जी सर हम ready है selection के लिए और आप जो जो guidance देत करना है अब बेटा मारे पास 9 महीने 10 महीने नहीं बचे हैं जब बेटा हम लोग series change कर सके जब हम लोग educator change कर सके अब बेटा आप लोग को finite resources के साथ ही selection लेना है and need से पहले कम से कम 4-5 बार आप लोग का revision हो जाना चाहिए और बेटा इसी channel पर मैं आप लोग को guarantee दे रहा हूं कि तीन बार syllabus मैं करवाने वाला हूँ तीन टाइम syllabus तो बेटा मैं ही करवाऊंगा इसी channel पर chemistry का तो आप लोग के लिए one stop solution बन चुका है ठीक है and आप लोग को mock test देते वे चलने mock test के लिए आप लोग को पता है पार्थ AITS से इसे अराम से आप लोग अच्छे दे दीजिए अब यहां पर देखिए सबसे पहले मैं हम लोग finite resources की बात करते हैं तो आप लोग को पता है पीटा रफतार चल रहा है इस हफते का पूरा schedule मैंने आप लोग को यह बता दिया है ठीक है और यहां पर मैंने बहुत सारे जो session से बो लग भी गए हैं अब यहां पर देखिए कि लोग 48 marks तक increase कर सकते हैं अपने सिर्फ और सर्व रफतार से आज ही बेटा शाम को छे बजे हां एक बात ध्यान रख लोग कि यह जो new timing है रफतार की वो छे बजे है शाम के ठीक है छे से 9 हम लोग रफतार में chemistry पढ़ेंगे फिर बेटा आप लोग आदे गंटे का एक गंट से expect कर सकते हो फिर बेटा कल हम लोग thermodynamics करेंगे फिर बेटा chemical equilibrium आएगा फिर बेटा ionic equilibrium आएगा redox आएगा and class 11 का पी ब्लॉग आएगा एक बी दिन ब्रेक नहीं है ब्रेक आप लोग को सिर्फ और से संडे को दिया है ताकि आप लोग mock test दे सको ताकि आप लोग उसकी analysis कर सक सीरीज से आएगा आपको तो इसको आप लोग को फॉलो करना ही करना है यहां पर देखिए बेटा six day pledge हम लोगों को इस हफते से बारा से चौधा गंटे अब पढ़ाई बेटा start करनी है इतने गंटे हम लोग को पढ़ना है अगर हमें एक अच्छे college में जाना है तो रफ्ता रिजनिंग statement based question मैं देखो यह आप लोग को प्रोवाइड कर रही है तो आप लोग उन्हें सॉल्व करोगे आप लोग उन्हें सॉल्व करोगे आप लोग कर रहे हो यह भी मेरे को जरह कमेंट सेक्शन में बताना कि हाँ जी सरी यह चीज़े हम लोग solve कर रहे हैं जैसे यह यह आप लोग की chemical bonding की chemical bonding की magic dpb लेकिन इसके लिए आपको classes attend करनी पड़ेंगे जब classes attend करोगे तब आपको आइडिया लगेगा और फिर यह आप लोग dpb कर पाऊगे देखो यह फिर statement based assertion reasoning मैं इस तरीके के short notes देखे कितने कितने शांदार short notes आप लोग के लिए बना रखे करिए या फिर आप लोग मेरे in short notes की help से अच्छे से revision करिए तो I hope आप लोगोंने challenge accept कर लिया है में को comment section में बताओगे रफतार में आज शाम को 6 बजे class है chemical bonding की उससे attend करोगे और chemical bonding बेटा basic है inorganic chemistry का chemical bonding एक बार आ गए तो आप लोग के जो आगे block chemistry हो दिए DF block आता है P block आत इतना important chapter है आज आप लोग का शाम को 6 बजे तो follow कर लिजेगा यह सारे link आप लोग को इस टेलीग्राम चैनल पर मैं provide करा दूँगा नी टड़ा 247 का official टेलीग्राम चैनल है सारी चीज बेटा short notes भी वही पर या रहे है rank boosting डीपीपी वही पर आ रहे है और magic डीपीपी पर य आ रहे है इसका link description में है इसका link comment box में उसको जरूर से follow कर लीजिएगा चीक है तो I hope आप लोग excited है I hope challenge आप लोगोंने accept करा है and शाम को chemical bonding के class में हम लोग मिलने वाले हैं चीक है पढ़ते रहे है बेटा selection लीजिए इसी साल और एक अच्छे government medical college चाहिए और जो भी चीज चा channel आपका है आप जरूर हमें बताइए कि सर इस चीज चाहिए इस चीज की requirement है वह सारी चीजे आपको provide करा दी जाएंगी चीक है चलिए अच्छे से बढ़िए have a great day see you guys bye bye मिलते हैं बेटा शाम को छे बजी